Hello friends, मैं हूँ सनमय प्रकाश और इस करेंट फॉर्स वीडियो में सबसे पहले important question, topics देखते हैं जिस पर चर्चा होने वाली है तो प्रामिश्टर नैनमोदी ने UAE के किस शहर में पहले हिंदू मंदिर का उधगाटन किया है? क्या खास है इसमें? World Government Summit कहा पराज़त हुआ है और उसमें भारत को किस प्रोजेक्ट के लिए गौफ टेक आवार्ड मिला है? किस जगह इससे दुनिया के सबसे बड़े renewable energy प्रोजेक्ट में बिजली उत्पादन शुरू हो चुका है भारत में? सम्मत्र में तेल रिसाव के वज़े से किस देश ने आपातकाल की घोशना कर दिया है? एक जहाज उस देश के पास में ही पलट गया और पूरा तेल चौरतों फैल गया है? किस पुरुवत्तर राज ने काजी नेमू यानि खटे नेमू को राज फल घोशिट किया है? शत्रंज उलम्पियाड का 45 संस्क्रण किस शहर में होगा? और भारत के जो खेल मंत्री हैं उन्होंने मशाल भी सौपा है उस देश को तो कई सारे इंपॉर्टन टॉपिक है आपके एग्जामनेशन का पॉइंट विए से और आपको होता हूँ कि UPSC Civil Science Examination का नोटिफिकिशन आ चुका है इस बार का अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो करेंट फुर्स की तियारी यहाँ पर शांदार होती है मेंबर्शिप प्लान भी है सरकारी जौब नहीं इसके एप पर बहुत मामली सब प्राइस उसका चूट भी चल रही है तो पहला कोशन लेते हैं इंपॉर्टन कोशन प्रामेश्टर नैंद मोदी ने UAE यानि United Arab Emirates के किस शहर के पहले हिंदु मंदिर का उधगाटन किया फरवरी 2024 में यहाँ पर ध्यान रखेगा यह इस्टोन टेंपल है यानि पत्थर से निर्मित यह मंदिर है आंसों का आबुदावे ठीक है यह पत्थर का मंदिर नहीं था इसलिए यहाँ पर हिंदु ने साफ दोर पर लिखा है फर्स्ट हिंदु स्टोन टेंपल इन आबुदावे क्लिर होगी बात यहाँ ट्रिकी कोशन भी घुमा के पूछे जा सकते हैं आपके एक्जामनेशन में तो चौतर फर्वरी को यह सहुत अरब अमिराट्स की राजधानी में यह मंदिर का उद्खाटन हुआ है एक बार मैप देख लेते हैं युएई का फिर और डिटेल बताते हैं आपको तो यह रहा अपना प्यारा भारत और अब चलते हैं मिटिलेश्ट की और या कहें हम लोग कहेंगे पश्यमेशिया की और यह रहा युनाइटर आरब अमिराट्स तो यहीं इसी की रजव राजधानी है वहीं पर यह मंदिर अस्थापित किया गया है यह लॉंग व्यू है जो मंदिर का यहां देख रहे हैं आप शिखर ठीक है और अगर नेज़िकर चलेंगे तो यह है भव मंदिर और इसे किसने बनाया तो बी ए पी एस ने यानि बोच दिली में और अहमदबाद में ठीक है तो यह जो मंदिर देख रहे हैं हम शांदार मंदिर तीस की नकाशी राजस्थान में हुई है और जमीन आबुदाबी के जो प्रिंस उन्होंने दान की थी और हर धर्म के लोग जो है वो उद्गाटन समारों में मौजूद थे तीस द राष्टपती का है राष्टपती नाहयान ने मंदिर के प्रस्ताव पर बगैर एक पल भी गवाए हां कह दिया था प्रमिश्र का कहना है कि उन्होंने यानि अलनाहयान ने उनसे कहा था कि जिस जमीन पर आप लकिर खीज दोगे वो आपको दूगा तो इस मंदिर के निर्म का जो विचार है वो BAPS के आचार को 1997 में आया था और फिर 2012 में मंदीर के लिए जमीन तलाशने का काम हुआ 2015 में मंदीर के निर्मार की योजना में तेजी आई और जब मंदीर निर्मार की योजना पूरी बन गए तब बड़ी चुनाती थी कि मंदीर की नीव बनाना क्योंकि आबुदा भी जो ना वो रेतिली जमीन पर बना हुआ है यह देख रहे हैं आप न इस तरफ पूरा रेति दिख रहा है रेतिली जमीन पर ना हुआ लेकिन फिर जब एक्सपर्ट ने आलग जगों पर खुदाई शुरू की तो पता चला कि जमीन जमीन पर मंदीर बनाना है उसके नीचे कई किलोमेटर लंबी चौडी जो है वो चटान है और उससे इसको एक अच्छा बेस मिल रहा अफरवरी को प्रामिश्ट नायंद मोधी और महंत स्वामी महराज ने इस मंदिर का उधगाटन किया है ठीक है यह जो मंदिर है वो 27 एकर में फैला हुआ है निर्मान पर लगबग 700 करों रुपे खर्च हुए यह मंदिर नागर शैली में बना हुआ है महत्पुन बात ही है ठीक है क्या है नागर शैली में बना हुआ है और खास बात है कि आबुदाभी में किसी मूर्ती की नकाशी नहीं की गई है दसल हुआ है यह कि 10,000 से ज़्यादा मूर्तियों और दूसरे इंफर्ट्रॉक्टर का जो निर्मान है वो भारत में हुआ है यानि राजिस्थान के सिरोही और डूंगनपूर में ठीक है और इसके बद बड़े बड़े ट्रॉलों में जहाज में रखकर इसको मूंदरा पोर्ट ले जाए गया गया गुजरात के यहाँ पर और फिर यहाँ से शिप के जरीए यहाँ पर पहुँचाए गया और फिर उसको उस मंदिर अस्थर पर लगाएगा और तमाम पिलर्स को जोड़ा गया और वहां जोने मंदिर को उसका काया कल्प किया गया है ठीक है और खास बात है यहां पर मैं यह दिखा देना चाहता हूँ यह साथ देखिए यूए जो है वो साथ अमिरातों से बना हुआ है एक संग है और उसमें आबुद के साथ शिखर बनाए गया है सेवन और साथ हिंदू देवी देवताओ को वुड़ा जमान यहां पर किया गया है साथ गर्भ ग्रे हैं अब जिसने यह मंदिर बनवाया है उसके बारे में बताओं यानि बी ए पीएस इसका फुल फॉर्म होता है बोचास वासी श्री अक्ष पुरुषत्म स्वामिनारान संस्था ओके तो एक हिंदू समाजी का ध्यात्मिक संस्था है हेट्वाटर अहमदाबाद में है और इसके दुनिया भर में 1200 ज्यादा मंदिर है अहमदाबाद का जो और दिल्ली का आक्ष्य धाम मंदिर है इसी संस्था के प्रयास से बना बोधी ने हिस्सा लिया है आंसो होगा इसका दुबई ठीक है यूएई का एक शहर है बहुत ही डवलप शहर है दुबई ठीक है मंदिर का उदगाटन का हुआ मंदिर कहा अस्था पर तुआ वह है आबुदाबी ओके और यह दुबई में यहां पर वर्ल्ट को आकार देना यह है इस पर कि थी यह शिखर सम्मिलन है समिट है इसमें दस देशों के राष्टपती अलगले देशों के प्रधान मत्री सहीत 20 विश्वर नेताओं ने ग्लोबल जो टॉप लीडर है उन सबने पाटिस्वेट किया और इसके लवा 120 से अधिक देशों के सरक वैश्विक नेताओं और नीती निर्माताओं का एक वार्षिक सभा है 2013 में इसको शुरू किया गए था स्थापित किया गए था और सारुजनिक और नीजी छेतर के में जो निर्ने की छमता है बहस है तो उन सब के लिए एक मंच प्रदान करता है ठीक है तो हम लोग UAE की ब मुत्राहिया की UAE दिरहम और आबादी है मातर 92 लाग और परी भारतिये समुदाय भी रहते हैं यहाँ पर अगला कोशन वर्ल्ड गवर्मेंट समिट यानि विश्व सरकार शिकर समेलन 2024 में भारत ने किस प्रजेट के लिए नौवा गॉप्टेक पुरुसकार जीता है यह आंसो का इसका I-R-A-S-T-E यह है ओके तो इनौवा गॉप्टेक पुरुसकार से भारत को सम्भानित किया गया है यह इस दोरान का फोटोग्राफ देख रहे हैं इसे सम्भानित किया गया है इस प्रजेक्ट को अब यह प्रजेक्ट क्या है आगे मैं बताता हूँ तो किस संचलिजस सरकारी सिवाओं इसके लिए और यह जो यह जो प्रजेक्ट है ना I-R-A-S-T-E यह भारत सरकार के सर्क परिवान और राजवांग मंत्रा लेकि परियोजना है और इसका फुल फॉर्म क्या होता है इसका फुल फॉर्म होता है इंटेलिजन सॉलुशन फॉर safety through technology and engineering okay road safety के लिए technology और engineering का इस्तमाल करते हुए intelligent solution वो प्रवाइट करना तो इक अप्टेक जो प्रुसकार है वो दुबई के राजकुमार शेख हमदान बिन मुहमद अलमक्तून इन्होंने ये दिया है और रिसीव किस ने किया है तो भारत की ओर से भारती महा वानी जो दूतावास के जो वानी जीक दूत है उन्होंने इसको रिसीव किया तो एक सरक सुरक्शा में करानती लाई जारही है भारत में इसके ज़रिये वहान की सुरक्षा कैसे मोगरा का इसपीड प्रजक्ट है ये कुछ जगह चल रहा है जिसे नागपूर तयलंगना में दो जगह तयनात किया गया है पारलट प्रजक्ट के तहट पहला चरन तयलंगना में हुआ था और इसमें खासव पर हैधराबाद में वहनों के बेडे में तक्राव हो जाता था तो उसके बचाव की पूरी परणाली विक्सित की गए थी, क्लियर होगी बात, PDF में मैंने पूरा डिटेल दे दिया, अगला कोशन भी बहुत ही महात्मूर्ण है, दुनिया का सबसे बड़ा Renewable Energy Project, इसके बारे में बात करेंगे, उससे पहले इंफर्म करतों कि इसका PDF अपलेबल है, इस फुडियो के डिस्क्रिप्शन में हिंदी और इंगलिश दोनों लेंग्विज में है, और सरकारी चॉपने इसको एप है, वहाँ भी अपलेबल है, फ्री में डेली का PDF होता है, लेकिन अगर आप एग्जामनेशन के तियारी करना चाहते हैं, तमाम चाहिए जो भी हो, UPSC का तो Civil Service के एग्जामनेशन का नोटिफिशन भी आ चुका है, तो पिछली बार तो Current Force बहुत सारे कोशन आयते, 30-35 कोशन थे, और बहुत सारे जो हमने बताए हुए थे, वो सब टकड़ाए थे, और उसका मैं जो वीडियो बना हुए हुए भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, तो यहाँ पर मेंबर्शिप प्लान है, जाहिए आप IS, एग्जामनेशन या PCS, या डेलवे, या SSC, या स्टेट SSC, पुलीस, टीचर इन सब के एग्जामनेशन के तियारी कर रहे हैं, तो करेंट फर्स का सोलोशन आपको सरकारी जौब ने उसके एप पर मिलेगा, दो तरह के मेंबर्शिप प्लान है, एक बेसिक मेंबर्शिप प्लान है, जिसमें SSC, पुलीस लेवल के, टीचर लेवल के, राज्यों के, जो और एग्जामनेशन उन सब के लेवल के तियारी होती है, और दूसरा जो है न, वो है IS PCS लेवल का एग्जामनेशन के तियारी, बहुत ही मामुली सप्राइस है छूट चल रही है बस खुछी वक्त के लिए और इस सब के जरिये आपको करेंट फोर्स का PDF मिलता है वीडियो मिलता है और टेश्ट मिलता है मौक टेश्ट PDF आपको पिछले दो सालों के मिलेंगे क्योंकि एक्जामेशन में पिछले दो सालों तक के कोशन आते हैं और अगले एक साल तक आपको करेंट फोर्स का यानि 365 तक करेंट फोर्स का अपडेट मिलता रहेगा डेली अपडेट, PDF, weekly, monthly, quarterly, yearly, हिंदी और इंग्लिश दोनों लेंग्विजें साथ में वीडियो होगा इसी तरीके से साथ में टेश्ट, मौक टेश्ट जो करेंट फोर्स का है डेली, वीकली, मन्थली ये सब रहेगा और पिछले एक साल का भी टेश्ट, करेंट फोर्स का अबलेबल है, especially आप सब के लिए इस ममेशिप प्लान के जरीए और समधित एक्जामनेशन के टेश्ट सीरीज भी है, पूरे हर सब्जेक्ट के तो बहुत ही मामुली सा प्राइस है और आपके करेंट फोर्स की तियारिया शांदार होगी, इस उटे के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, लिंक है एप का तो आप कोशन लेते हैं, बहुत ही माहत्पोरन कोशन, आज के कई सारे कोशन इंपॉर्टेंट है अटानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने फरवरी 2024 में दुनिया के सबसे बड़े रिनोबल एनर्जी प्रोजेक्ट में बिजली उत्पादन शुरू किया तो कहां पर इस्थित है, आज सो का खावड़ा, ये कच गुजरात में तो ये देख रहा है ये दुनिया का सबसे बड़ा रिनोबल एनर्जी प्रोजेक्ट किस कमपनी ने इसको स्थापित किया है यहां में कुछ पॉइंट पीडे दिया है, तो अडानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने किस तरीके से बिजली का उतपादन होता है दो तरीके है solar और wind energy कई जगा आपको एक्जाम मतलब कई जगा यह लिखा हुआ देखनों को मिलेगा हो चकता है कुछ अकबारों में भी देखे कि दुनिया का सबसे बड़ा solar energy का यह project है नहीं solar energy का नहीं है यहाँ पर बात हो रही है renewable energy का renewable energy में कई सारे तरह के energy के स्रोत आ जाते है इसमें solar भी है wind भी है और भी कई तरीके के हैं यहां पर दो तरीके का है, यहां सोलर और पवन है, इसकी टोटल छमता अगर देखेंगे तो 30 गीगावाट है, जो की सबसे ज़्यादा है, रिनोबल एनरजी के छित में, ओके, फरवरी 2024 में कितनी छमता का उत्पादन शुरू हुआ है, तो 551 मेगावाट छमता का उत्पाद किलो मेटर, इतना पड़ा छेत रही है, ठीक है, तो यह है, पूरक पूरा, यह, रिनोबल एनरजी प्रोजेक्ट, ठीक है, सिर्फ, ऐसा कहना है कि सिर्फ 12 महीने में उत्पादन शुरू है, अडानी ग्रूप के जो चेयर्मैन है, गौतम अडानी, उनका कहना है कि, अडान यह पूरा इलाका जो ना कच्छ का वो बंजर था, बंजर है, तो वहीं पर इसको स्थापित किये गया है, ताकि कोई अडिकल्चर लैंड या कोई इन्पार्टल लैंड का दोहन नहों, ठीक है, तो यह दोहन केवल और केवल बंजर जमीन का किया ज़रा है, और एक महात्प पार्क है, वहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा सौर उर्जा सायत्र है, यहाँ इसकी जो छमता है, 2245 मेगावाट है, यह 2.2 गीगावाट, जो 13 लाग घरों को बिजली देने के लिए है, तो यह है बात सोलर की, ठीक है, वहाँ आप जो आपने देखा, इस चैप्टर का ज क्लियर होगी बात, तो दुनिया का सबसे बड़ा रिनियूबल एनरजी प्रजेक्ट है, तो गुजरात में शुरू है, गुजरात की बात करने, राजधानी गांधी नगर है, चीफ मिनिश्टर है भूपहिंदर भाई पटेल, और गवर्नर है आचारे देव वरत, नेक्श होगा त्री निदाद और टोबै को, क्या है, त्री निदाद और टोबै को, ये जुरुवा देश हैं, और कहां है वो भी मैं आगे बताता हूँ आपको, ठीक है, तो आँके प्रधान मंत्री है कीथ रोवले, तो उन्होंने बारा फरवरी को ये नेश्नल इमर्जनसी की घो दोशना करती है, अब हुआ क्या है, देख रही है, ये जहाज पलट क्या है, दिखने में लग रहा हूँ कि वेल मचली है, लेकिन एक्च्वल है नहीं, ये पलटा और उससे तेल का रिसा हो रहा है, और उस तेल की वाज़े से ये त्री निदाद और टोबै को का जो ये यहाँ का जो एको सिस्टम है, वो खराब हो रहा है, अब चलते हैं, त्री निदाद और टोबै को मैप के जरिये देखते हैं, ये है कहाँ पर, ठीके, त्री निदाद और टोबै को जो है न, वो केरवियाई दूपीय देश है, यानि उत्तरी और दक्षनी जो अमेरिका है, उसी के पास में है, और खासव पर ये करीब है डक्षिन-अमेरिका के, तो यहाँ पर देख रहे हैं आप ये वाला जो हिस्सा है, ये है तृनिदाद और टोबगो, ओके राजधानी इसके क्या है? Port of Spain Port of Spain इसकी राजधानी है President है Christine Kangalu Prime Minister है Keith Rauli आबादी है 15.3 लाक मुद्रा है यहांके 3 निदाद और Tobago Dollar ठीक है क्या है 3 निदाद और Tobago Dollar ठीक है अब हम लोग देख लेते हैं कि तेल का जो रिसाब हुआ है यह और दूर से अगर देखें तो यहां पर यह है ठीक है वेने जुए लाके पास में है सीमा टच नहीं होती है लेकि समुदरी सीमा है समुदर में है यह तो यह फोटोग्राफ देखिया तो यहां जहाज पलट गया उससे तेल निकला तेल करीब 15 किलोमेटर के हिस्से में समुदर में वो फैल चुका है और इसके तट को नुकसान पहुँचा रहा है इको जो इंडरिश्रिल पार्क है उसके पास में और इसके लिए उसने दुनिया से मदद भी मांगी है कि इसको किस तरीके से यह जो तेल रिसाव है इसको कंट्रोल किया जाए तकड़ाने की वज़े से और फसने की वज़े से यह जहाज उना वो पलट किया था ठीक है तो पलटन वेफसाय पर बहुत ही खत्रा मटरा रहा है इसलिए इसलिए निश्टल इमर्जेंसी घोशित किया है तिरी निदाद और टोबाइगों ने अब आगे बढ़ते हैं अगला भी कोशन महत्पून है किस पुरुवत्ता राज ने काजी नेमू यानि खटे नेमू को राज फल घोशित किया है आंसों का असम ठीक है असम के मुखमती हमें विस्वा सर्मा ने ये एलान सोचल मीडिया पर किया और उनके मंत्री ने विधान सभा में किया ठीक है तो ये फोटोग्राफ देख रहे है ये फोटोग्राफ जो ये शेर किया गया है ट्विटर पे वहां के मुखमती हमेंता विस्वा सर्मा के दौरा काजी नेमू है ये अपने अनुठे, सुगांद, स्वाद इन सब के लिए जाना जाता है और इसको जी ए टैग भी मिला हुआ है असम का ये असम के मूल निवासी का एक तीखा फल है मतलब असम से ही माना जाता है कि वहीं से ये निकला ये निमू का ये जो परजाती है वो निमू की ये परजाती ठीक है और ये इस तरह की अंडाकार जैसा होता है एक बार मैं दिखा देना जो तो इस तरीके का अंडाकार होता है और काफी उत्पादन वहाँ पर किया जाता है असम जो न वह ये रेट कलर वालज देख रहे हैं ये है असम पिछले कुछ वर्षों में ये जो नेमू है वो उसको दूसरे देशों में भी निरियात किया गया है इसमें औश्रधिये गुल्म भी है इसलिए बेशकिम्ती फल इसको कहा जाता है ठीक है आसम की भी बात कर ले राजदानिये दिस्पुर भाशा आसमिया बंगाली बोड़ों ये सब बोली जाती है ओके चिफ्पनेश्रिक बात मैंने पहले बता दिया गवर्ण है गुलाब चंद कटारिया अगला कोशन जनवरी 2024 में देश की जो खुद्रा मांगाईदर हो कितनी रही है आसम का 5.1% ठीक है ये एक महिने बाद जारी होती है अब जैसे फरवरी का जो मांगाईदर है कैल्कुलेट होके तो मार्च में जारी होगा तो इससे जनवरी का फरवरी में ये जारी होुआ है तो ये जो मांगाईदर है वो RBI के अच्हे परथिस्ट के अंदर ही होना जाई मैक्सम मैक्सम ठीक है वैसे चार परसंट होना चाहिए एक लेवल लेकिन दो परसंट कम हा दो परसंट ज्यादा वो टॉलरेबल है अब सवाल होगा कि खुद्रा महंगाई दर की जो रिपोर्ट है वो कौन जारी करता है तो NSO यानि National Statistical Office ये Ministry of Statistics and Program Implementation हिंदी में कहांगे सांकिकी और कारिकरम क्रियान वेन मंतरा ले उसके अंतरगत आता है अब सवाल होगा कि कैसे तै होता है ये खुद्रा महंगाई दर तो ये Consumer Price Index यानि CPI के जरीए तै होता है और CPI में क्या होता है कि खात समगरी, फल, कपने, जूते, घर, इंधन, बिजली और सब जो प्रोड़क्ट है उसकी कीमत देखी जाती है कि पिछले साल इसी वक्त में यानि जनवरी 2023 में जो कीमत थी उस प्रोड़क्ट की और फिर जनवरी 2024 में कितना फार्क है तो वो देखा जा रहा है कि यहाँ जो पिछली से जादा है पिछले से कितना जादा है इस बार का जनवरी का तो 5.1 परसेंट जो है वो है ठीक है तो यह है ओके महत्पुन बात और यह जो खुद्रा महंगाई दर है यह RBI के लिए भी इंपोर्टन होता है RBI का मुख जिम्मा है कि महंगाई को पर को कंट्रोल लखना RBI क्या करता है कि मार्केट में मनी के जो लिक्विडिटी है उसको कम या जादा करके यह महंगाई को कंट्रोल करता है रिपोरेट के जरीए नेक्स्ट कोशन लेते हैं शत्रंज ओलंपियाट का 45 संस्क्रंट के शहर में होगा जिसकी मशाल केंदरी के खेल मंत्री ने फरवरी है तो 24 में फीडे अध्धक्ष को सौपी है आन्सो का बुड़ा पेश्ट यह हंगरी में हंगरी में यह आज़न होने वाला है कब से कब तो कोगा दस से तेईस सितंबर 2024 में होगा सितंबर में होगा ठीक बुड़ा पेश्ट में और फीडे के यानि इंटरनेशन चेस फेडरेशन उसके अध्धक्ष कौन है तो आरकड अरकडी डूओर को विच तो उनको सौंपा है मशाल ओके आप कहेंगे फीडे जो है उसका फुल फॉर्म इंटरनेशन चेस फेडरेशन कैसे होगा फाइडी है तो वो जैसल फ्रेंच लाइवज है फेडरेशन दे इस तरह से नाम है उसका ओके इसलिए फीडे कहेंगा हुआ था और इस बार बुटापेश्ट में होने जा रहा है 10 से 13 सितंबर तक पिछला भारत में कहां पर हुआ था चौलिसवा संस्क्रण चैन्नाई में आयुद किया गया था और उसी के बाद यह परंपरा शुरू हुए थी मतलब उसी के दोरान चौलिसमें ओलंपियाड क दोरानी परंपरा शुरू हुए थी कि मशाल जो है निकाल जाएगी जैसे ओलंपिक में मशाल का जो महतु है ऐसा ही ओके तो पहली बार 2022 में परमिश्टर नैंद मोदी ने इसके लिए ओलंपियाड रिले शुरूआत कि थी कुछ वक्त शुरूआत से कुछ महीने पहले करी किया जा था कि जो भी आयोजग देश होगा वो नेक्स्ट आयोजग देश को ये मशाल सौंपेगा ठीक है अगला कोशन लेते हैं ICAI यानि Institute of Chartered Accountants of India उसके नए अद्धाक्ष कौन बने है आजसो का रंजीत कुमार अगरवाल ये CA है यानि Chartered Accountant है इनको बनाए गया है बहतरवा अद्धाक्ष न्युक्त किया गया है और 2024 तक वो इस पत पर रहेंगे और ICAI जो है नो वो यानि Institute of Chartered Accountants of India ये सरकार दोरा स्थापित एक निकाय है और मुख काम इसका देश में Chartered Accountant के पेशे को वियनमित करना विक्सित करना डिवलोप करना और सहस्तान पर इस पर प्रशास्तिक जो नियत्रन है वो Corporate मामलों का जो मंत्राल है उसका है अगला कोशन विश्व यूनानी दिवस्त का बना जाता है अंसो का 11 फरवरी को और इस पर के थीम क्या है एक प्रित्वी एक स्वास्त के लिए यूनानी चिकट्सा ये है इस पर की थीम अंग्रीज में कहेंगे यूनानी मेडिसिन फॉर वन अर्थ वन हेल्थ ये परसिद्व यूनानी विद्वान मुहमद अजमल खान या कहें हाकीम अजमल खान उनकी जैनती पर बना जाता है 11 फरवरी को और इस दिवस्त की घोशना भासरगार के आयूश मंत्राले आयूश का फुल फॉर्म क्या होता है आयरवेद, योगा, प्रकृतिक चिकित्सा, युनानी, सिद्धी और हमियोपेती तो इस मंत्राले ने घोशित किया हुआ है और पहली बार युनानी दिवस बनाए गया था 2017 में, 11 फरवरी को, ठीके, तो ये जो दिवस है युनानी चिकित्सा पादिती उसको बढ़ावा देने के लिए है, ओक आप पे शांदार तयारी होती है, देखेगा ज़रूर, ओके, बाई